दोस्तों, अगर आप भी चाहते हैं कि भारतीय टीम इसी तरीके से अंतिम टेस्ट मैच में भी जीत हासिल करे तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, इंग्लैंड के खिलाफ चौथे टेस्ट मैच में शानदार जीत के बावजूद BCCI ने अंतिम टेस्ट के लिए प्लेइंग इलेवन में किया बड़ा बदलाव। एक साथ टीम से चार होनहार खिलाड़ियों को कर दिया बाहर। जी हां दोस्तों, भारत और इंग्लैंड के बीच खेले गए चौथे टेस्ट मैच में भारत को जीत मिली है, जिसके बाद अंतिम टेस्ट मैच की तैयारी में दोनों टीमें लग गई हैं। लेकिन इस बीच BCCI ने जीत के बावजूद अंतिम टेस्ट मैच के लिए भारतीय टीम की प्लेइंग इलेवन का ऐलान कर दिया। इस दौरान उन्होंने टीम के अंदर कुछ ऐसे बड़े बदलाव कर दिए हैं जिनको देखकर आपकी भी आंखें फटी की फटी रह जाएंगी। तो आखिरकार अंतिम टेस्ट मैच के लिए BCCI ने टीम के अंदर कौन से बड़े बदलाव किए, ये तो हम आपको बताएंगे ही, साथ ही साथ पूरी प्लेइंग इलेवन के बारे में भी आपको बताने वाले हैं। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है, रोहित शर्मा और विराट कोहली में कौन बेहतरीन खिलाड़ी व कप्तान है? कमेंट में जरूर बताइए। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, भारत और इंग्लैंड के बीच टेस्ट सीरीज खेली जा रही है, जिसके चौथे टेस्ट मैच में भारतीय टीम ने रांची के मैदान पर पांच विकेट से जीत हासिल कर ली। ऐसे में अब भारतीय टीम ने सीरीज को तीन एक से बढ़त बनाने के साथ अपने नाम कर लिया है, जिसके बाद अब पांचवां और अंतिम टेस्ट मैच धर्मशाला के मैदान पर सात मार्च से खेला जाने वाला है, जिसके लिए दोनों टीमें पूरी तरीके से तैयार हो चुकी हैं। लेकिन इस बीच BCCI ने भारतीय टीम की प्लेइंग इलेवन का ऐलान चौथे टेस्ट मैच में शानदार जीत के बावजूद बदलाव के साथ कर दिया, जिसमें BCCI ने सबसे पहले ओपनिंग करने के लिए अब कप्तान रोहित शर्मा को शामिल किया है, जिन्होंने चौथे टेस्ट मैच के अंदर दूसरी पारी में महत्वपूर्ण पचपन रनों का योगदान दिया था और अपनी बेहतरीन कप्तानी से सभी को प्रभावित किया। ऐसे में एक बार फिर से उनको इसी तरीके से बेहतर प्रदर्शन करने के लिए टीम में शामिल किया गया है। इसके अलावा BCCI ने इनका साथ देने के लिए यशस्वी जायसवाल को मौका दिया है, जिन्होंने बेहतर प्रदर्शन करते हुए पहली पारी में तिहत्तर और दूसरी पारी में अड़तीस रनों का योगदान दिया। ऐसे में अब एक बार फिर से इनके ऊपर काफी ज्यादा बेहतर बल्लेबाजी करने की जिम्मेदारी दे दी गई है, जिसके चलते भारतीय टीम की ओपनिंग जोड़ी में कोई बदलाव देखने को नहीं मिला है। इसके अलावा तीसरे नंबर पर बल्लेबाजी के लिए BCCI ने एक बार फिर से shubmangill को मौका दे दिया, जिन्होंने बेहतरीन बल्लेबाजी करते हुए सभी को प्रभावित कर दूसरी पारी में महत्वपूर्ण बावन रनों का योगदान दिया था। ऐसे में एक बार फिर से इनको तूफानी बल्लेबाजी के लिए BCCI ने टीम में शामिल कर लिया है। इसके अलावा नंबर चार पर बल्लेबाजी के लिए BCCI ने रजत पाटीदार को टीम से बाहर का रास्ता दिखा दिया और अब उनकी जगह पर टीम के अंदर केएल राहुल को शामिल किया गया है। आपको बता दें, केएल राहुल पूरी तरीके से टीम में खेलने के लिए अवेलेबल हैं या नहीं, इस बारे में अभी तक कोई खबर सामने नहीं आई है, लेकिन माना जा रहा है कि वो अंतिम टेस्ट में भारत के साथ जुड़ने वाले हैं। ऐसे में अगर वो उपलब्ध होते हैं तो उनको खेलने का मौका मिलेगा, अन्यथा देवदत्त पडिक्कल का पदार्पण होना कंफर्म माना जा रहा है, क्योंकि पिछले तीन मैचों के अंदर रजत पाटीदार ने कुछ खास कमाल नहीं किया है और ऐसे में अब उनको टीम से बाहर कर दिया गया। इसके अलावा पांच नंबर पर बल्लेबाजी के लिए BCCI ने सरफराज खान को मौका दिया, जिन्होंने चौथे टेस्ट मैच के अंदर तो कुछ खास कमाल नहीं किया है।
ऐसे में एक बार फिर से उनको टीम में खेलने का मौका देने का काम BCCI ने कर दिया है, जहां उनसे बेहतरीन बल्लेबाजी की उम्मीद की जा रही है। इसके अलावा BCCI ने विकेटकीपर के रूप में एक बार फिर से ध्रुव को मौका दिया है। आपको बता दें, ध्रुव ने बेहतर बल्लेबाजी करते हुए अपनी जगह पक्की कर ली है। उन्होंने इस मैच के अंदर पहली पारी में महत्वपूर्ण नब्बे और दूसरी पारी में मैच विनिंग उनतालीस रनों का योगदान दिया था और इस प्रदर्शन के चलते मैच को अपने नाम किया। ऐसे में ऐसी तूफानी पारी को देखते हुए एक बार फिर से इनको टीम में मौका दिया गया है। इसके अलावा इनका साथ देने के लिए ऑलराउंडर के रूप में BCCI ने रविंद्र जडेजा और रविचंद्रन अश्विन को शामिल किया, जो कि बेहतरीन बल्लेबाजी और गेंदबाजी करते दिखाई दिए हैं। ऐसे में एक बार फिर से इनको दोनों को टीम में खेलने का मौका मिलने वाला है, लेकिन अब इनका साथ देने के लिए कुलदीप यादव की जगह पर अक्षर पटेल को मौका दिया गया है। हालांकि कुलदीप यादव ने कुछ खराब प्रदर्शन नहीं किया, लेकिन उनको अब टीम में आराम दे दिया गया है और अक्षर पटेल को बेहतर बल्लेबाजी के साथ बेहतर गेंदबाजी करने के लिए मौका दिया गया। इतना ही नहीं, BCCI ने तेज गेंदबाज के रूप में आकाशदीप को मौका दिया है, जिन्होंने अपने पहले मैच के अंदर बेहतर गेंदबाजी करते हुए तीन विकेट हासिल किया। ऐसे में एक बार फिर से उनके ऊपर इसी तरीके से बेहतर गेंदबाजी करने की जिम्मेदारी है। तो वहीं इनका साथ देने के लिए अब BCCI ने मोहम्मद सिराज को आराम देकर मुकेश कुमार को शामिल किया, जो कि बेहतर गेंदबाजी करते हुए विरोधी टीम को परेशान कर सकते हैं। और ऐसे में अब इन प्लेइंग इलेवन खिलाड़ियों के साथ BCCI इंग्लैंड के खिलाफ अंतिम टेस्ट मैच जीतने के लिए मैदान पर उतरेगा। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है, इंग्लैंड के खिलाफ अंतिम टेस्ट मैच में भारतीय टीम की प्लेइंग इलेवन में और कौन बदलाव हो सकते थे? कमेंट में जरूर बताइए और ऐसे ही शानदार खबरों के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को। दोस्तों, इंग्लैंड के खिलाफ चौथे टेस्ट के चौथे दिन भारतीय टीम ने दर्ज की शानदार जीत, तो खुशी से पागल उठे पाकिस्तान के दिग्गज। भारत की जीत पर दे दिया दिल जीत लेने वाला बयान। जी हां दोस्तों, भारत और इंग्लैंड के बीच खेले गए चौथे टेस्ट मैच के चौथे दिन भारत को जीत मिली है, जिसके बाद पाकिस्तान के दिग्गज भी अपने आप को बयान देने से रोक नहीं पाए। इस दौरान वसीम अकरम, इंजमामुल हक से लेकर शोएब अख्तर, शाहिद अफरीदी ने एक ऐसा बयान जीत के बाद दे दिया जिसको सुनकर आपके होश उड़ जाएंगे। तो आखिरकार पाकिस्तान के दिग्गजों ने भारत की जीत के बाद क्या कहा, ये तो हम आपको बताएंगे ही, लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है, रोहित शर्मा, शुभमन गिल और यशस्वी जायसवाल में कौन खतरनाक टेस्ट बल्लेबाज है? कमेंट में जरूर बताइए। दोस्तों, रांची के मैदान पर भारतीय टीम ने चौथे टेस्ट मैच के अंदर शानदार जीत हासिल की। आपको बता दें, इस मैच में भारतीय टीम ने इंग्लैंड को तीन सौ तिरपन रनों पर ऑल आउट किया, जहां रविंद्र जडेजा ने चार और आकाशदीप ने तीन विकेट हासिल किया। तो वहीं इसका पीछा कर भारत ने जायसवाल के तिहत्तर और ध्रुव के नब्बे रनों के दम पर तीन सौ सात रन ऑल आउट होकर बनाए थे। और इसके बाद अश्विन के पांच और कुलदीप यादव के चार विकेट के कारण इंग्लैंड की टीम एक सौ पैंतालीस रनों पर ऑल आउट होकर एक सौ बानवे रनों का लक्ष्य भारत को दे पाई। उसके बाद भारतीय टीम मैदान पर आती है और यशस्वी जायसवाल ने सैंतीस और रोहित शर्मा ने पचपन रनों का योगदान दिया और शुभमन गिल ने बेहतर प्रदर्शन कर भारतीय टीम को इस मैच में शानदार जीत दिलाए, जिसको देखकर पाकिस्तान के तमाम दिग्गजों का सामने बयान आया है।
जिसमें वसीम अकरम ने बयान देते हुए कहा कि भारतीय टीम ने इंग्लैंड के खिलाफ टेस्ट मैच में जीत हासिल करते हुए सभी को प्रभावित किया है। हालाँकि भारतीय टीम ने इस मैच में जीत के साथ इस सीरीज को अपने नाम कर लिया है। उसको देखकर मैं काफी ज्यादा खुश हूं, क्योंकि मुझे मालूम था कि सीरीज के अंदर भारतीय टीम को जीत मिलने वाली है, क्योंकि भारतीय टीम को भारत के घर में हराना काफी ज्यादा मुश्किल है। इसके अलावा उन्होंने कहा कि भारतीय टीम के पास इस समय कुछ ऐसे खिलाड़ी मौजूद हैं जिनके पास बिल्कुल भी अनुभव टेस्ट क्रिकेट का नहीं है, लेकिन फिर भी उन खिलाड़ियों के दम पर भारतीय टीम ने इस टेस्ट सीरीज में जीत हासिल की और ऐसे में भारत के प्रदर्शन को देखकर मैं काफी ज्यादा खुश हूं। तो वहीं इंजमामुल हक ने बयान देते हुए कहा कि भारतीय टीम ने इंग्लैंड के खिलाफ टेस्ट सीरीज में बेहतर प्रदर्शन करते हुए जीत हासिल की। इस मैच के अंदर जिस तरीके से भारतीय टीम के खिलाड़ियों ने बेहतर प्रदर्शन किया, वो बताता है कि इस युवा भारतीय टीम के पास किस तरीके की काबिलियत मौजूद है। हालाँकि भारतीय टीम की तरफ से कप्तान रोहित शर्मा ने जिस तरीके से बल्लेबाजी की, उसको देखकर मैं काफी ज्यादा खुश हूं, क्योंकि कप्तान रोहित शर्मा ने एक तरफ से टीम को संभाले रखा और जीत के करीब ले जाने का काम किया, जो किसी भी कप्तान का सबसे बड़ा दायित्व है। इसके अलावा उन्होंने कहा कि कप्तान रोहित शर्मा की बेहतरीन बल्लेबाजी के चलते भारतीय टीम को जीत मिली है। तो वहीं शोएब अख्तर ने बयान देते हुए कहा कि भारतीय टीम के लिए इस मैच के अंदर सभी खिलाड़ियों ने बेहतर प्रदर्शन किया। इस मैच में जिस तरीके से भारतीय टीम की तरफ से रोहित शर्मा की तूफानी बल्लेबाजी देखने को मिली है और साथ में भारतीय गेंदबाजों ने इस पूरे मैच के अंदर बेहतर गेंदबाजी की, वो बताता है कि भारतीय टीम इस युवा ब्रिगेड को हरा पाना काफी ज्यादा मुश्किल है। इसके अलावा उन्होंने कहा कि इंग्लैंड की टीम के पास इस सीरीज में काफी ज्यादा मजबूत मौजूद है, लेकिन जिस तरीके से भारत के युवा खिलाड़ियों ने इंग्लैंड को उसकी सही जगह दिखाने का काम किया, ऐसे में भारतीय टीम के प्रदर्शन को देखकर मैं काफी ज्यादा खुश हूं, क्योंकि भारतीय टीम ने आज पूरी दुनिया का दिल जीत लिया है। तो वहीं शाहिद अफरीदी ने बयान देते हुए कहा कि भारतीय टीम की तरफ से यशस्वी जायसवाल ने बेहतर प्रदर्शन करते हुए दिखाई दिए, लेकिन एक बार फिर से भारतीय टीम की तरफ से दूसरी पारी में शुभमन गिल ने अच्छा प्रदर्शन किया। अगर ये बेहतर प्रदर्शन नहीं करते तो शायद भारतीय टीम को जीत नहीं मिलती, क्योंकि भारतीय टीम के ऊपर कप्तान रोहित शर्मा के आउट होने के बाद काफी ज्यादा दबाव आ चुका था, जिसको शुभमन गिल ने दूर किया। इसके अलावा उन्होंने कहा कि भारतीय टीम के पास इस समय काफी ज्यादा बेहतरीन बल्लेबाज मौजूद हैं और गेंदबाजों के पास भी कोई कमी नहीं है, लेकिन जिस तरीके से भारतीय टीम ने आज इस मैच के अंदर विरोधी टीम को दबाव में डालते हुए जीत दर्ज करने का काम किया, वो काफी ज्यादा जिम्मेदारी भरा काम था। ऐसे में भारतीय टीम के इस प्रदर्शन से पाकिस्तान को काफी कुछ सीखने की आवश्यकता है। दोस्तों, रमीज राजा ने बयान देते हुए कहा कि भारतीय टीम ने आज जिस तरीके से बेहतर प्रदर्शन किया उसकी तारीफ होनी चाहिए। आज के दिन भारतीय टीम की तरफ से सभी बल्लेबाजों ने अच्छी बल्लेबाजी की। इस दौरान भारतीय टीम की तरफ से शुभमन गिल और ध्रुव का अगर बेहतरीन प्रदर्शन देखने को दूसरी इनिंग्स के अंदर नहीं मिलता तो शायद भारतीय टीम को इस मैच के अंदर जीत दर्ज करने का मौका नहीं मिलता। इसके अलावा उन्होंने कहा कि भारतीय टीम के लिए इन दोनों खिलाड़ियों ने आज युवा खिलाड़ियों वाली पारी नहीं खेली है, बल्कि एक जिम्मेदार खिलाड़ी वाली पारी खेली है और ऐसे में इन दोनों के बेहतरीन प्रदर्शन को देखकर पाकिस्तान के तमाम क्रिकेटरों को इनसे कुछ सीखने की इस समय काफी ज्यादा आवश्यकता है। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है इस मैच में भारतीय टीम की जीत के असली हीरो कौन रहे? कमेंट में जरूर बताइए और ऐसे ही शानदार खबरों के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को।
दोस्तों, रांची के मैदान में जूनियर धोनी की तरह आज dhruv jurel ने दिल जीत लिया। ऐसी बल्लेबाजी करी कि भारत को जिताकर ही दम भरा और इधर शुभमन गिल ने भी आज एक टेस्ट वाली पारी खेलकर अपनी काबिलियत को दुनिया के सामने रखकर सभी आलोचकों का नाम मुंह बंद करके रख दिया है। कैसे दोस्तों गिल और dhruv jurel जैसे युवा खिलाड़ियों ने इंग्लैंड की हेकड़ी निकालकर इस हारे हुए मैच को जीत में कन्वर्ट करा और मैच जिताया भी। इनकी दमदार बैटिंग का वीडियो आपको अंतिम ओवर का दिखाने जा रहे हैं, लेकिन उससे पहले आप सभी का क्या मानना है, एम एस धोनी, रोहित शर्मा और विराट कोहली में सबसे खतरनाक खिलाड़ी आज तक कौन रहा है? नीचे कमेंट कर बताइएगा। दोस्तों खतरनाक छक्के व चौके जड़कर रोहित शर्मा ने तो पचासा जड़ा ही, साथ ही यशस्वी जायसवाल के तूफान से कैसे इन दोनों ने रिकॉर्ड्स बनाकर भारत को यह हारा हुआ मैच जिताकर रख दिया है। आपको इन दोनों की भरपूर बल्लेबाजी का पूरा वीडियो दिखाने जा रहे हैं, लेकिन उससे पहले आप सभी का क्या मानना है, रोहित शर्मा, यशस्वी जायसवाल और शुभमन गिल में सबसे खतरनाक खिलाड़ी आपकी नजरों में कौन है? नीचे कमेंट कर जरूर बताइएगा। दोस्तों भारत और इंग्लैंड की टीम के बीच में खेला गया सीरीज का चौथा टेस्ट मैच चौथे दिन के खेल में भारत ने जीतकर अपने नाम आखिरकार कर ही लिया। आपकी जानकारी के लिए बता दें, इस मैच में एक लम्हे के लिए भी नहीं लगा कि हम पीछे हो गए थे। भले इंग्लैंड ने पहली इनिंग में तीन सौ तिरपन रन बनाए, लेकिन उसके जवाब में भारत ने तीन सौ सात रन बनाए, बशर्ते इस बात के कि हमारे स्टार बल्लेबाज तो चले ही नहीं थे।